हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ANNAPURNA and welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही ज़्यादा TASTY YUMMY RECIPE जो बच्चों को ही नहीं बड़ों को भी बहुत अच्छी लगेगी। ये बहुत ही ज़्यादा चीज़ी है, TASTY है एंड माउथ मेल्टिंग है और साथ ही इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप देख सकते हैं ये कितनी YUMMY लग रही है। तो आइए बनाते हैं ये TASTY YUMMY चीज़ी paratha. तो इसके लिए सबसे पहले हम लगाते हैं आटा। तो यहाँ पे मैं दो कप गेहूं का आटा ले रही हूँ, उसमें थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ और दो टीस्पून जितना ऑयल डालकर इसे हम अच्छे से मिक्स करते हैं। गेहूं के आटे की जगह आप चाहो तो मैदा भी यूज़ कर सकते हैं, बट अगर हम गेहूं का आटा यूज़ करेंगे तो वो ज़्यादा हेल्दी रहेगा। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट आटा हमें बनाना है। तो यहाँ पे मैं हाथ से इसका एक नरम आटा गूँथ रही हूँ, जिस तरीके से हम लोग नॉर्मल चपाती या पराठे के लिए आटा लगाते हैं। आप चाहो तो इस आटे में थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा अजवाइन भी डाल सकते हो। तो अब मैंने इसका एक नरम डो बना लिया है। अब इसके ऊपर एक कपड़ा डालकर मैं इसे साइड में रख रही हूँ रेस्ट होने के लिए। अब हमारा आटा बन गया है, इसे मैं रख रही हूँ साइड में। अब ये है, यहाँ पे मैंने अमूल का डाइस्ड cheese ब्लेंड यूज़ किया है, आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं। तो अभी एक बाउल लिया है, उसमें मैं चार उबले हुए आलूओं को खिसकर डाल रही हूँ। एक बड़ा प्याज है जिसे चॉप कर लिया है, हरा धनिया चॉप्ड एक कटोरी है, ये है नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट है, चाट मसाला है, चिली फ्लेक्स है, ऑरिगेनो है और ये है जीरा पाउडर। डालकर अब मैं इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। स्पाइसेस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप चिली फ्लेक्स की जगह कुटी काली मिर्च भी डाल सकते हैं या दोनों डाल सकते हैं, जैसा आपको स्पाइसी, अ, कम ज़्यादा चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप मसाले एडजस्ट कर लेना। अब ये है cheese. यहाँ पे आप कोई भी cheese यूज़ कर सकते हो, मोज़रेला cheese यूज़ कर सकते हो, cheese क्यूब यूज़ कर सकते हो, जो आपके पास अवेलेबल है वो बस उसे हमें खींच कर या एकदम छोटा-छोटा टुकड़ों में काट कर यूज़ करना है। डालकर अब मैं सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और थोड़ा cheese मैं साइड में रखी हूँ। अब हमारा स्टफिंग रेडी है, आटा भी रेडी है। इसको मैं एक बार और अच्छे से, आ, गूँथ ले रही हूँ। गूँथने के बाद इसके मैं बॉल्स बना रही हूँ। आपको paratha जिस साइज़ का बनाना है उसके अकॉर्डिंग आप इसके बॉल्स बना लेना। यहाँ पे मैं दो रोटी बनाकर उसके बीच में स्टफिंग रखकर इसका paratha बनाने वाली हूँ। आप चाहो तो एक ही रोटी में बीच में स्टफिंग रखकर बेल सकते हैं, बट वैसा करने से, वैसा बनाने से सेकने में परेशानी हो सकती है। तो अभी बॉल्स बन गए हैं, इसमें से एक डो लेकर इसका मैं एक पतला चपाती बना रही हूँ।
ये जो RECIPE है आप इसे लेफ़्ट ओवर रोटी के साथ भी बना सकते हैं, वैसे में भी ये बहुत TASTY लगता है। तो अभी रोटी आपको जैसे बनानी है मोटी पतली वैसे आप बना लेना, बट कोशिश करें कि ज़्यादा रोटी मोटी ना हो, थोड़ी पतली ही रहे। उसी तरीके से मैं एक और रोटी बेल ले रही हूँ। ये जो paratha है इसे हमें तुरंत सर्व करना है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा cheese है और चीज़ी है, तो गरम-गरम ही ये बहुत अच्छा लगता है। ठंडा होने के बाद cheese हार्ड हो जाएगा और वो थोड़ा सा चूई लगेगा, मीन्स उतना अच्छा नहीं लगेगा। अगर ठंडा हो भी जाता है तो आप उसे गर्म करके सर्व करना। तो अब इसमें मैं स्टफिंग रख रही हूँ। स्टफिंग इस तरीके से डालकर हमें इसे अच्छे से स्प्रेड करना है। उसके बाद यहाँ पे मैं बाकी का cheese डाल रही हूँ। यहाँ पर भी cheese आप कम ज़्यादा जैसा चाहिए वैसा आप डाल सकते हैं। और आप चाहो तो इसके ऊपर थोड़ा सा और चिली फ्लेक्स, ओरेगैनो और इसे स्पाइसी बनाने के लिए डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सिर्फ हरा धनिया का यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद इसके ऊपर मैं एक और चपाती रख रही हूँ। रख कर इसे हमें इस तरीके से अच्छे से सील करना है। अगर अच्छे से सील नहीं करेंगे तो सेकते समय जो cheese है वो साइड से पूरा निकल जाएगा। तो इस तरीके से हमें चारों तरफ रोटी को अच्छे से सील कर लेना है। सील करने के बाद आप चाहो तो थोड़ा सा पानी का भी यूज़ कर सकते हो, मीन्स उंगली को थोड़ा गीला करके उसे चिपका सकते हो। इस तरीके से अच्छे से सील करने के बाद अब हम इसे सेकते हैं। तो यहाँ पे मैंने तवे के ऊपर थोड़ा सा बटर डाला है। बटर डालने के बाद इस पराठे को इसके ऊपर रख रही हूँ। यहाँ पे मैं बटर का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहो तो घी का यूज़ कर सकते हो, ऑयल का यूज़ कर सकते हो, जो आपके पास है वो, या आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग जो है वो यूज़ कर सकते हो। और सेकते समय सावधानी से, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा cheese है, आलू है, तो जो चपाती मीन्स paratha है वो फट सकता है। तो ऊपर से मैंने थोड़ा सा और बटर लगाया है। बटर लगाकर इसे दोनों साइड से अच्छे से सेक रही हूँ। इस पराठे को मैं मेयोनीज़ और हरी चटनी के साथ सर्व करती हूँ। आप इसे किसी सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हो या सिंपल ऐसे भी ये बहुत ही ज़्यादा TASTY लगता है। तो अब ये paratha मैंने दोनों साइड से सेक लिया है। अब मैं इसे निकाल रही हूँ सर्व करने के लिए तुरंत गरम गरम। तो अब आप भी इसे बनाइए और गर्मा गर्म सर्व कीजिए। अगर आपको ये RECIPE अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, share और subscribe भी ज़रूर करें। Thank you.